Hello friends, Meenus recipes में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे फ्रूट कस्टर्ड। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, कमेंट करना ना भूलें और बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएँ, जिससे कि मैं कोई भी न्यू रेसिपी डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए। फ्रूट कस्टर्ड में आप अपनी अपने हिसाब की या सीज़न के हिसाब से कोई भी फल डाल सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे बनाते हैं। कस्टर्ड बनाने के लिए ये मैंने दो किलो दूध लिया है और इसे अच्छे से उबालना है। ये दो किलो दूध को आपको डेढ़ किलो के करीब खौला खौला के और जला के करना है। जब तक दूध खौल रहा है तब तक हम इसमें काजू, पिस्ता, बादाम और किशमिश ये ड्राई फ्रूट डाल देंगे। अगर आप डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं, वरना आप इसे नहीं भी डाल सकते। और हमें चाहिए चीनी एक कप, और ये आधा कप मैंने दूध लिया है। इसमें हम ये मैंने आधे कप दूध में चार चम्मच custard powder मिलाया है। Custard powder आपके फ्लेवर के हिसाब से, अगर आप वेनिला वाला खाना चाहते हैं तो वेनिला फ्लेवर ले लें, और अगर कोई और दूसरा फ्लेवर आपको पसंद है तो वो फ्लेवर ले लें। ये मैंने बटर स्कॉच लिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर दें। इसमें दाने नहीं होने चाहिए। ये देखिए ये दूध खौल गया। अब हम इसमें जितने भी Dry fruits हमने लिए हैं वो डाल देंगे। चीनी और इलायची पाउडर। इलायची पाउडर थोड़ा सा डालना है और इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब इसे थोड़ी देर खौलने देंगे अच्छे से। अब हम इसमें कस्टर्ड जो हमने मिक्स करके दूध में रखा है वो हम मिलाएँगे थोड़ा थोड़ा करके, और चलाते जाइएगा, नहीं चलाइएगा तो फिर ये गुठली हो जाएगी इसमें।
अब हम इसे पाँच मिनट और इसमें खौलने देंगे और चलाते रहिएगा, क्योंकि अब ये चिपकने लगेगा और गुठली गुठली भी बन सकती है इसमें। पाँच मिनट हो गया है, ये देखिए, ये अच्छे से खौल गया है। अब हम इसे बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने देंगे। और उसके बाद जब ये ठंडा हो जाएगा, फिर इसमें हम जो भी आप, आपको फ्रूट पसंद है, वो आप इसमें मिक्स करके और खा सकते हैं। तो पहले इसे हम ठंडा होने देते हैं, फिर हम इसमें फ्रूट मिक्स करेंगे। ये देखिए, ये कस्टर्ड ठंडा हो गया है। अब हम इसमें फ्रूट्स जो है वो मिलाएँगे। आप अपनी पसंद का जितना भी फ्रूट मिलाना है, तीन से चार फ्रूट आप मिला लें। और सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे, उसमें कस्टर्ड डालेंगे। और इसमें केला जो है वो काट के, और ये मैंने दो ही फल लिया है, अनार और केला। आप अपने हिसाब से जो भी फल आपको लेना है वो आप ले लें और इसमें मिक्स कर लें। कस्टर्ड में आप ठंडा होने पे ही फल मिलाइएगा और जब भी जितना खाना हो बस उतना ही आप मिक्स करके और खाने के लिए दें। इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। हो गया। अब इसे आप, ये खाने के लिए अब तैयार है।